नमस्कार everyone from today we are going to start our chapter 18 the last chapter early humans यानी पहले का जो आदमी था ह्यूमन था, इंसान था, वो कैसा था, वो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। तो पहले आदमी कैसा था, वो कैसे बना मॉडर्न मैन कैसे हुआ, वो क्या खाता था, वो कहाँ रहता था, वो सोता था, क्या करता था, ये सारा सब कुछ हम इस चैप्टर में सीखने वाले हैं, देखने वाले हैं। So before we start our chapter let's learn some hard words so our first word is early humans यानी पहले के पहले के जो इंसान थे वो। फिर है एप्स यानी वानर, जो बंदर होता है वो। चिंपांजी चिंपांजी तो आप सबने देखा होगा, देखा है ना? Yes it is a monkey फिर है मॉडर्न मैन यानी जो आधुनिक मानव है, उसे हम क्या बोलेंगे? मॉडर्न मैन फिर है अगो यानी पहले। सिंपल यानी इजी सादगी वाली लाइफ है वो। थिंक यानी सोचना। जेंटलमैन यानी सज्जन। फिर है वेंडरर यानी रमता जोगी <clears throat> यानी यहाँ वहाँ भटकने वाला, अपनी धुन में रहने वाला, उसे हम बोलेंगे वंडरर। फिर है हंटर यानी शिकारी, अफ्रेड ऑफ़ यानी डरना उससे। फिर है केव यानी गुफा, सेटल्ड यानी बसे हुए मतलब बसना, कहीं पे ठहर के रहना, सेटल रहना। फिर है रोम यानी घूमना, इधर उधर घूमना, भटकना, उसे हम बोलेंगे रोम। <clears throat> फिर है शेल्टर यानी आश्रय, जहाँ पे हम रहते हैं। फिर है फ़ूड गैदरर यानी खाना इकट्ठा करना। फिर है एट यानी खाना, रो फ्लैश यानी कच्चा मांस, वाइल्ड फ्रूट्स यानी जंगली फ्रूट होते हैं, उन्हें हम वाइल्ड फ्रूट बोलेंगे। फिर now will see our chapter. Early humans are also called the early man यानी पहले के जो इंसान थे उन्हें हम अर्ली मैन भी बोला सकते हैं, है ना? तो पहले अर्ली मैन क्या था? देखो चिंपांजी था या फिर आ, पहले क्या था? चिंपांजी था, फिर वो क्या बना? एप्स बना, फिर धीरे धीरे वो अर्ली ह्यूमंस बना और लास्ट में वो क्या बन गया?
मॉडर्न मैन, है ना? तो ये है चिंपांजी से लेके हमारे मॉडर्न मैन तक बनने तक की जो जर्नी है वो। तो पहले <clears throat> जो चिंपांजी है वो क्या थे? Chimpanzee and apes they are animals. फिर उनमें से वो कुछ सीखे और क्या बन गए? अर्ली ह्यूमंस। और अर्ली ह्यूमंस बहुत सारी इन्वेंशन यानी बहुत सारी खोज करके वो क्या बन गए? आज का modern man. So long time ago early humans lived a simple life in the jungle. बहुत टाइम पहले अर्ली ह्यूमंस यानी पहले के जो इंसान थे वो बहुत ही सादगी भरी लाइफ जीते थे। कहाँ पे जीते थे? इन जंगल्स, यानी वो फॉरेस्ट में रहते थे। हमारी तरह सिटीज़ नहीं थे, कुछ नहीं था, है ना, यहाँ पे, क्योंकि उनको कुछ आता ही नहीं था। वो बहुत सिंपली अपनी लाइफ जंगल में रह के बिताते थे। Think about the man who has become a modern gentleman from the early man who was a wanderer and a hunter. मतलब उस इंसान के बारे में सोचो who has become a modern man, जो मॉडर्न मैन बन गया। कहाँ से? मॉडर्न मैन जेंटलमैन यानी सज्जन हो गया। फ्रॉम द अर्ली मैन, जो पहले का इंसान था उससे वो मॉडर्न मैन बन गया। Who was a wanderer and hunter, जो अर्ली ह्यूमन था वो वो क्या था? रमता जोगी था, यानी इधर उधर कहीं भी घूमने वाला, और हंटर यानी शिकारी था। उससे आज का जो इंसान है वो मॉडर्न हो गया, है ना। तो अभी फर्स्ट लाइन देखेंगे हम। The early man did not talk as we do, मतलब अर्ली ह्यूमन था वो हमारी तरह बातें नहीं करता था। जैसे हमारी लैंग्वेज है, हम कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, वैसे वो बातें नहीं करता था। Second line, the early man was afraid of wild animals. वो किन से डरता था? वाइल्ड एनिमल्स से डरता था। The early man did not know how to make a house. उन्हें पता ही नहीं था कि हाउस कैसे बनाते हैं, हाउस क्या है, है ना, किससे बनता है, ये कुछ उन्हें पता ही नहीं था। He lived in jungles. वो कहाँ रहते थे? वो फॉरेस्ट में रहते थे। On the top of trees and in caves. और वो कहाँ पे रहते थे और सोते थे? On the top of trees. वो झाड़ के ऊपर रहते थे। और कहाँ पे रहते थे? केव्स यानी गुफा में। झाड़ के ऊपर क्यों रहते थे? Because they are afraid of wild animals. उन्हें वाइल्ड एनिमल्स से डर लगता था। तो वाइल्ड एनिमल्स ट्रीज के ऊपर नहीं आते और केव्स में बहुत कम आते हैं। तो वो लोग अर्ली ह्यूमन है, वो कहाँ रहते थे?
He lived in jungles, on the top of trees and in caves. The early man did not live a settled life. वो सेटल लाइफ नहीं जीता था, यानी वो एक जगह बस के नहीं जीता था। आज वो यहाँ है, आज वो दूसरे दिन वो कहीं और होगा। क्यों? क्योंकि अगर वो एक ही जगह रहा तो वाइल्ड मतलब वहाँ के जो वाइल्ड एनिमल्स है वो उसे ढूंढ के खा जाएँगे। और फिर अगर वो एक ही जगह ठहरा तो उसे खाना भी नहीं मिलेगा। तो वो क्या करता था, एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता था। वो सेटल नहीं रहता था, यानी एक जगह बस के नहीं रहता था। He used to roam and move around, sorry, move from one place to another place, up another in search of food and shelter. वो एक दूस एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता था, है ना, भटकता रहता था। किसकी शोध में? In search of food and shelter. घर और खाने के लिए वो यहाँ से वहाँ घूमता रहता था। The early man was a hunter and a food gatherer. वो क्या था? एक शिकारी था। हंटर यानी शिकारी था और फूड गैदरर यानी फूड इकट्ठा करने वाला। वो <coughs> बहुत सारा फूड है वो इकट्ठा करके रखता था। The early man ate raw flesh, wild fruits, nuts, roots and seeds. वो क्या क्या खाता था? वो रो फ्लैश यानी कच्चा मांस खाता था, वाइल्ड फ्रूट्स यानी जंगली फ्रूट है वो खाता था, नट्स यानी अखरोट, रूट्स यानी जड़ है वो, एंड सीड्स यानी जो बीज होते हैं वो, ये सब ये खाता था। He did not know how to cook food. उसे पता ही नहीं था कि फूड नाम की कोई चीज़ होती है और उसे पका के खाना होता है, उसे ऐसा कुछ पता ही नहीं था। वो एकदम कैसा था? एनिमल्स के जैसा था। और वो क्या पहनता था? See, the early man used wore leaves and skin of animals to save himself from cold. देखो अभी ठंडी लगती है, वैसे पहले भी लगती होगी, तो वो अपने आप को ठंडी से बचाने के लिए क्या पहनता था? ही वोर लीव्स यानी जो पत्ते होते थे उनसे वो कपड़े बनाता था, यानी लपेटता था अपने आप को पत्तों से, एंड स्किन ऑफ एनिमल्स, और जो एनिमल्स की स्किन होती है उससे, देखो यहाँ पे आपको एक पिक्चर मिलेगा, यहाँ पे एनिमल्स की जो स्किन है वो पहन के ये अर्ली ह्यूमन बैठा है, तो इससे क्या होता है, हमें ठंडी कम लगती है।
तो ये आज जो हमने सीखा उसका हम जल्दी से फटाफट से देख लेते थे कि हमने अभी क्या क्या सीखा। तो पहले हमने देखा कि चिंपांजी था, फिर एप्स था, फिर अर्ली ह्यूमन बना और धीरे धीरे क्या हो गया? मॉडर्न मैन। तो मॉडर्न मैन क्या था? सॉरी, तो अर्ली मैन क्या था? अर्ली मैन था वेंडरर एंड हंटर। वो एक रमता जोगी था और एक शिकारी था। और early man did not talk as we do, वो हमारी तरह बातें भी नहीं करता था। He was afraid of wild animals. The early human did not know how to make a house, उसे हाउस बनाना भी नहीं आता था। He lived in jungles, वो कहाँ पे रहता था? जंगल्स में, on the top of trees and in caves. The early man did not live a settled life, वो सेटल्ड लाइफ नहीं जीता था, यानी बस के नहीं जीता था। He used to roam and move from one place to another in search of food and shelter. वो अपने घर और खाने की तलाश में यहाँ से वहाँ भटकता ही रहता था। The early man was a hunter and a food gatherer, यानी वो एक शिकारी था और खाना इकट्ठा करने वाला था। The early man ate, वो क्या खाता था? See raw flesh, wild fruits, nuts, roots and seeds. He did not know how to cook food, उसे फूड बनाना ही नहीं आता था। The early man used and wore leaves and skin of animals to save himself from cold. अगर उसे ठंडी लगती थी तो वो कपड़े नहीं पहनता था, वो क्या पहनता था? लीव्स यानी पत्ते, एंड और क्या पहनता था? स्किन ऑफ एनिमल्स, यानी एनिमल्स की जो स्किन होती है वो, जिससे ठंडी कम लगे। नाउ यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन दिया है, बहुत ही मस्त है, आपको यहाँ पे यस और नो टिक करना है, है ना। Have you ever seen an ape, a gorilla और a chimpanzee in a zoo? आपने कभी चिंपांजी, एप या गोरिल्ला को जू में देखा है? If you, if your answer is yes तो टिक यस, और नो तो नो, नो के ऊपर आप राइट कर दो, है ना। ये छोटा सा होमवर्क है और ये सारे हार्डवर्ड्स है जो आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं।